नमस्कार, आज का वीडियो है छत्तीसगढ़ पटवारी प्रीवियस वर्ष का क्वेश्चन पेपर 2017 की कंप्यूटर जी के 20 टॉप क्वेश्चन। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पटवारी परीक्षा का पैटर्न किस प्रकार आ सकता है। चलिए वीडियो को देरी न करते हुए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। टॉप 20 क्वेश्चन देखने वाले हैं। कंप्यूटर का टॉप 20 क्वेश्चन आज के वीडियो। बाकी के सिलेबस को part one, part two, part three इस प्रकार आप डिवाइड किया गया है। पटवारी सिलेबस की पूरी तैयारी इस वीडियो पर आपको डेली कराया जाएगा। आज का हम देखने वाले 20 टॉप 20 क्वेश्चन, बाकी सिलेबस के हिसाब से डेली क्वेश्चन कराया जाएगा। इस वीडियो पर लास्ट तक जरूर बने रहें। देखिए यहाँ पर निम्न में से कौन सा प्रोग्राम एक सर्च इंजन नहीं है? ऐसा कौन सा प्रोग्राम है जो एक सर्च इंजन नहीं है? तो इसका आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन ए हो जाएगा, ओपेरा। ओपेरा एक प्रोग्राम सर्च इंजन नहीं है। बाकी बिंग, गूगल और याहू एक सर्च इंजन है। कंप्यूटर जीके का सेकंड क्वेश्चन कहता है कि निम्न में से कौन से प्रिंटर से प्रिंट कर प्राप्त करने हेतु फोटोकॉपी तकनीक का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर बी होगा, लेजर प्रिंटर। लेजर प्रिंटर से प्रिंट प्राप्त करने हेतु फोटोकॉपी तकनीक का उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे और बहुत ही शानदार वीडियो है। तीसरा प्रश्न है कि थर्मल प्रिंटर से उपयोग होता है, इसका देखिए यहाँ पर व्यापम ने विलोपित कर दिया गया है। चौथा प्रश्न है कि किस डिवाइस में डाटा को स्टोर करने के बाद उसमें परिवर्तन नहीं कर सकते या हटा नहीं सकते? तो इसका आंसर सी होगा, C D ROM. C D ROM है ना, यह सी डी रोम किसी डाटा को स्टोर करने के बाद उसमें परिवर्तन नहीं कर सकता या हटा नहीं सकता। अगला प्रश्न देखते हैं। कंप्यूटर जीके का पांचवा प्रश्न है कि एक टेराबाइट मेमोरी बराबर कितना होता है? इसका आंसर सी होगा, एक हज़ार चौबीस गुना एक हज़ार चौबीस गुना एक हज़ार चौबीस गुना एक हज़ार चौबीस बाइट्स। ओके, अगला प्रश्न है एम एस वर्ड सॉफ्टवेयर में कितने प्रकार के पेज ओरिएंटेशन उपलब्ध है? तो इसका आंसर बी होगा, दो प्रकार के, दो प्रकार के पेज ओरिएंटेशन में उपलब्ध है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो ऐसे ही पटवारी संबंधी वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक व सब्सक्राइब जरूर करें। प्रश्न कहता है कि खाली स्थान में फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम को छोटे-छोटे स्पेक्ट्रा में विभाजित किया जाता है और प्रत्येक उपभोक्ता में बांट दिया जाता है। तो इसका आंसर कौन सा होगा? सी, एफ डी एम ए, इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि उन्नीस सौ छियासी में विकसित किया गया कंप्यूटर वायरस जो कि स्टोरेज मीडिया के बूट सेक्टर को प्रभावित करता है, जिसे M S DOS F A T system से फॉर्मेट किया गया है। इसका आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन बी होगा, ब्रेन। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यह आज का पार्ट वन वीडियो है कंप्यूटर संबंधी पटवारी का।
कल आपको करा जाएगा part two video general knowledge यानी कि सामान्य ज्ञान का। पटवारी से संबंधित 2017 का क्वेश्चन पेपर है आज का पार्ट वन वीडियो। चलिए देखते हैं कि अगला प्रश्न है कि गणितीय प्रस्तुतिकरण से ध्वनि उत्पन्न करने वाला हार्डवेयर कौन सा है? तो इसका आंसर ए हो जाएगा, साउंड सिंथेसाइजर। अगला प्रश्न है कि X D picture card digital camera के लिए मेमोरी कार्ड एक्स डी का तात्पर्य है। इसका आंसर होगा बी, एक्सट्रीम डिजिटल। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, आपके सामने उपलब्ध है। एनिमेशन क्या है? एनिमेशन क्या है? चित्र बनाना, स्थिर चित्रों को गति देना, प्रिंट निकालना, ग्राफ में चित्रों को बदलना। इसका आंसर बी होगा, स्थिर चित्रों को गति देना। अगला प्रश्न कहता है कि एक फाइल जिसमें आपेक्षिक रूप से स्थायी डाटा रहता है, तो इसका आंसर कौन होगा? आंसर सी होगा, मास्टर फाइल। अगला प्रश्न देखते हैं, यूएसए की संस्था एमआईटी ने 2016 में प्रिंट की गई नई तकनीक विकसित की है जिसे कहते हैं, क्या कहते हैं? आंसर ए होगा, फोर डी प्रिंटिंग कहते हैं इसको। अगला प्रश्न है कि इंटरनेट में आईपी एड्रेस को कहते हैं। आप सभी को पता होगा कि आईपी एड्रेस क्या होता है। आईपी एड्रेस का मतलब होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, कंप्यूटर का यह पंद्रहवा क्वेश्चन है। एम एस एक्सेल सॉफ्टवेयर के सेल में एक फार्मूला लिखने हेतु खाली स्थान चिन्ह का उपयोग किया जाता है। तो कौन से चिन्ह का उपयोग किया जाता है? आप सभी को पता है कि बराबर का चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, तो इसका आंसर डी होगा। अगला प्रश्न देखते हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वेबसाइट निर्माण हेतु फ्री ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। ये बार बार एग्जाम में रिपीट हुआ क्वेश्चन है। इसका आंसर कौन सा होगा? इसका आंसर ए होगा, पी एच पी। ओके, सत्रह क्वेश्चन है, एक पी ओ एस मशीन हेतु निम्न में से क्या सही है? तो कौन कौन सा सही है आप बताइए। देखिए यहाँ पर मुद्रा रहित कैशलेस लेन देन में, point of sale, digital payment यानी कि डिजिटल भुगतान, उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर सभी होगा। इसका आंसर क्या होगा? सभी होगा। ओके, अट्ठारह प्रश्न है कि ब्राउजिंग वेबसाइट के लिए किस प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है? तो ब्राउजिंग वेबसाइट के लिए कौन सा प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है आप बताइए जल्दी। इसका आंसर कौन सा होगा? बी होगा, एच टी टी पी है ना। इसका आंसर क्या होगा? H T T P, hyper text transfer protocol. तो चलिए अब धीरे धीरे बात कर लेते हैं इसका पूरा। टी सी पी का मतलब होता है, क्या होता है? Transmission control protocol. अब देखते हैं कि एफ टी पी यानी कि फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। लास्ट वाला है T F T P, T F T P यानी कि trivial file transfer protocol. Okay, अगला प्रश्न देखते हैं, यह प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा सॉफ्टवेयर, निम्न में से कौन सा सॉफ्टवेयर एक free open source operating system software है? इसका आंसर डी होगा, उबंटू। उबंटू एक free open source operating system software है। लास्ट सवाल देखने वाले हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कंप्यूटर का टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन आज आपको कराएंगे। लास्ट सवाल है, यह एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है। तो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर कौन सा नहीं है? पाइथन। बाकी सभी एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है। क्विक हील, कास्पर स्काई और नॉर्टन एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।